Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, बाइजूस बोलती है अभी भी हमारे पास दो चांस है, हम टीचर नाना को फाइंड कर सकते हैं। जॉनी बोलता है हाँ। फिर ऐसे सेकंड सर्च स्टार्ट हो जाती है। तो एपिसोड नंबर 133 की स्टार्टिंग होती है। फिर ऐसे दो राउंड ऑफ सर्चिंग हो भी गई, फिर भी फायर एलिमेंट के अलावा कुछ भी फाइंड नहीं हुआ। जॉनी सोच रहे थे टीचर नाना प्लीज मेरे को अपनी प्रेजेंस फील करने दो। टांगली और बाइजू भी जॉनी की तरफ देख रहे होते हैं। ऐसे थर्ड सर्च स्टार्ट ऐसे थर्ड सर्च स्टार्ट हो जाती है। फर्स्ट एरिया में कुछ भी फाइंड नहीं किया गया, सेकंड एरिया में भी कुछ भी नहीं, थर्ड जो था वो लास्ट एरिया था। सभी के इमोशन कुछ ज्यादा टेंस थे। ची बोलता है कि टाइम है थर्ड राउंड के लिए। जॉन्यू ऐसे होता है मतलब थक गया होता कुछ ज्यादा ही। बाइजू बोलती है जॉन्यू, जॉनी बोलते जनरल यू मैं कंटिन्यू कर सकता हूँ अगर हम थोड़ा सा ब्रेक लेंगे तो। एल्डर बोलते जॉन्यू हमने अपना बेस्ट किया है। जॉनी बोलते नहीं मैं कर सकता हूँ। वांग बोलता है कि हमने भी अपना बेस्ट कर दिया जॉनी, पर मुझे माफ कर दो। वॉरगॉड बोलता है प्लीज प्रिपेयर हो जाओ रिटर्न करने के लिए। जॉनी ऐसे रोने लग पड़ता है, बोलते नहीं ऐसा नहीं होने दे सकता हूँ मैं, टीचर नाना नहीं मरेंगे। बाइजू भी ऐसे रो रही होती है और मतलब जॉनी को हक किया होता है, वो दोनों को ज्यादा ही डिप्रेस होते हैं एक तरह से। फिर ऐसे टांगली अपने ड्रैगन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। वॉरगॉड बोलते क्या ही फाइंड कर सकता है। एल्डर बोलता है शायद। जॉनी बोलता है अंकल ही। टांगली सोच रहे होते टाइम है ब्रेक थ्रू का तुम्हारे लिए। वैसे अपने ड्रैगन फॉर्म में कन्वर्ट होता है और वेल एनर्जी कवर हो रही होती है उसकी पूरी बॉडी के आसपास। जाबा बोलते है जिन द गोल्डन ड्रैगन किंग, ये तो अपनी फुल पावर को रिगेन करने की कोशिश करने लगा हुआ है, ये कुछ ज्यादा खतरनाक पावर है। और ड्रैगन ऐसे अपनी एनर्जी को पाने की कोशिश कर रहा होता है। जॉनी सोच रहा होता है क्या ऐसा हो सकता है कि टीचर नाना और अंकल ली Dragon God के दो हिस्से हैं। वेल जैसा मैंने सोचा था वैसा ही है। जॉनी की चेस्ट में जो थिंग होती है वो रिस्पॉन्ड करने लग पड़ती है। जॉनी बोलता है टीचर नाना की जो चीज है वो रिस्पॉन्ड कर रही है। तभी उसका जो स्पेयर होता है जॉनी को वो बाहर आ जाता है, फिर गायब हो जाता है। जॉनी सोच रहा होता है सिल्वर ड्रैगन स्पेयर गायब हो गया। वो जो स्पेयर होता है वो गोल्डन ड्रैगन के पास जाता है। गोल्डन ड्रैगन उसकी तरफ देख रहा होता है स्पेयर की तरफ और वह ब्रेक थ्रू कर लेता है वो एक तरह से। उसके अराउंड में गोल्डन एनर्जी आ जाती है। जॉनी और जाबो आगे की तरफ देख रहे होते हैं। एल्डर बोलते है सुपर god लेवल। वॉरगॉड बोलते है ये तो लेवल 120 तक ब्रेक थ्रू कर गया। फिर ऐसे वो ड्रैगन जा रहा होता है स्टार सरफेस में नाना को फाइंड करने के लिए। वेल टांगली वो जो स्पेयर होता है वो एक तरह से गाइड कर रहा होता है उस ड्रैगन को और वो वेल स्टार में चले जाता है। वॉरगॉड बोलते है कि ये स्टार सरफेस में जा सकता है, ये है कौन? एल्डर बोलते है कि ये फेडरेशन का हीरो है, ये टांग सेक्ट का मास्टर और सी god पेविलियन का भी मास्टर है। ये वो इंसान है जिसने सिल्वर ड्रैगन के साथ मिलकर फाइट की थी ह्यूमैनिटी को डिफेंड करने के लिए। ये ड्रैगन किंग डाला हुआ है, gold dragon moon song Tang Wulin. Well क्या ये मून टोंग। वॉरगॉड बोलते क्या क्या ये अभी भी अलाइव है, कैसे हो सकता है? बाइजूस बोलती है अब मुझे याद आया, ये वही पर्सन है जिसने मेरी हेल्प की थी मेरे पेरेंट्स को अवेंज करने के लिए। अंकल ही मेरे बेनिफैक्टर है। जॉन्यू बोलता है कि अंकल ही ड्रैगन किंग डाला हुआ है टांग वुलिन। जी बोलता है कि ऑर्डर को पास कर दो, जितने भी कम्युनिकेशन और ऑब्जर्वेशन इक्विपमेंट्स है हमारी फ्लीट में उन्हें सील ऑफ कर दो। जो भी अब यहाँ पे होगा वो सीक्रेट होगा, हर तरह की लीकेज कोई भी करेगा तो उसे पनिशमेंट मिलेगी। वो सोच रहा होता है कि हमें ये सीक्रेट रखना पड़ेगा।
टांगवुलिन ऐसे चले जाता है स्टार के अंदर। वरगुड बोलता है ये तो बहुत अंदर चला गया स्टार के, ये मर नहीं जाएगा। टांगवुलिन तभी एक एग टाइप को बाहर निकाल लेता है अपने साथ ही। वरगुड बोलता है कि तैयार रहो पिक करने के लिए। टांगवुलिन बोलता है कि नहीं, मैं स्पेस में जा रहा हूँ डायरेक्टली अपने आप को थोड़ा ठंडा करने के लिए। थोड़ी देर के बाद वो शिप में एंटर हो जाता है। एल्डर बोलते चलो वापस चलते हैं। दूसरा बोलते ठीक है। जॉनी जा रहा तो जल्दी से अंकल ही करते हुए वो एक जगह पे पहुंचता है जहाँ पे टांगली ने वो एग रखा होता है। जॉनी एग की तरफ देखता है और बोलता है अंकल ये टांगली बोलते तुम्हारी टीचर नाना अंदर है, वो ठीक होगी, तुम्हें चिंता नहीं करनी है। जॉनी स्माइल करता है। टांगली बोलते है कि वो सिर्फ हाइबरनेट कर रही है, अगर उसे काफी टाइम देंगे तो वो रिकवर कर जाएगी। जॉनी बोलता है ये तो ग्रेट है, ये तो सच्ची ग्रेट है। टांगली बोलता है हाँ, इससे ज्यादा अच्छी न्यूज कोई हो ही नहीं सकती है। एल्डर वहां पे आ जाता है बोलता है कि कोई और रिक्वेस्ट है क्या, जो तुमने किया है वो हमारी आंखों में मिरेकल ही है। टांगली बोलता है कि मेरे को सिर्फ एक शांति वाला रूम दो और जल्दी से जल्दी प्लेनेट में वापस जाओ क्योंकि इसे नरिशमेंट चाहिए लाइफ एनर्जी वाली। एल्डर बोलता है कि हम स्टार्ट है मतलब रेडी है वापस जाने के लिए। टांग टांगली बोलता है कि मेरे को एक दिन दो, हम एक दिन के बाद जाएंगे। वैसे शिप मूव कर रही होती है। फिर ऐसे टांगवुलिन अपने रूम में वापस आ गया। उसकी आईज रेड होगी दोबारा और उसके सर में दर्द लग पड़ती है। उस सिल्वर ड्रैगन जो एग था उसके सरफेस के ऊपर एक एनर्जी टाइप आई। टांगवुलिन ने जल्दी से अपने हाथ को उस सिल्वर ड्रैगन एग के ऊपर रखा। जो वो एनर्जी थी वो उसके हाथ के साथ ही उसकी पूरी बॉडी में चली गई। टांगवुलिन बोलता है कि जो एटीन सील है वो अभी भी अनस्टेबल है, मैं सील को रिमूव नहीं कर पा रहा हूँ। फिर ऐसे दिन के बाद का सीन दिखाता है हमें एक। जॉनी सोच रहा था जो मेरी स्पिरिचुअल पावर वो ऐसा लग रहा है इंक्रीज हो गई है और डोमेन रेलम में पहुंच गई है। बाइजू बोलती तुम जाग गए हो। जॉनी बोलता है अंकल ली ने बोला है कि हमें वापस जाना है क्योंकि टीचर नाना को लाइफ एनर्जी की जरूरत है। बाइजू बोलते हैं हाँ ये अच्छा है। जॉनी बाइजू को वेल हक कर लेता है और बोलता है कि ये ग्रेट है कि टीचर नाना ठीक होंगे। बाइजू बोलती है हाँ ये अच्छा है। फिर वो ऐसे मूव कर रहे होते हैं, हमें शॉक सिटी का सीन दिखाता है। वॉरगॉड बोलता है कि यहाँ से चलो अलग अलग हो जाते हैं लांस ऑन न्यू, मैं देखना चाहता हूँ कि तुम फ्यूचर में क्या अचीव करोगे। जॉनी बोलता है मैं डेफिनेटली कंसिडर करूंगा और शुक्रिया तुम्हारी हेल्प के लिए। वो चले जाते हैं। टांगली वहां पे उत्तर बोलता है जीचन एक प्लेस फाइंड करो एटर्नल ट्री में मेरे लिए, मेरे को इसको यहाँ से लेके जाना है और वहां पे उसको रिकवर करवाना है। एल्डर बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है। जॉनी बोलता है अंकल ही अंकल ही उसे हक कर लेता है और बोलता है कि हम शौक में रहेंगे, तुम्हें चिंता नहीं करनी है। ये वर्ल्ड ऑलरेडी मेरे लिए स्ट्रेंजर बन गया है, ये ज्यादा बिलोंग तुमसे करता है, तुम अब से जो करना चाहते हो कर सकते, मतलब ये गिफ्ट है जो मेरे को मेरी सिस्टर ने दिया था, अब मैं इसे तुम्हें दे रहा हूँ। इसका नाम गोल्डन ड्रैगन स्पेयर है। जॉनी बोलता है थैंक यू अंकल जी, मैं ध्यान रखूंगा इसका। टांगली बोलता बाय। जॉनी फिर उसे बाय कर देता है। जॉनी बोलता है क्या क्या ये मेरे फादर है? बाइजू उसकी तरफ देख रही होती है और बोलती है तुम्हें शर्म करने की कोई जरूरत नहीं है, बर्थ भी एक तरह से रिलेशनशिप ही और किसी को बड़ा करना भी एक तरह से रिलेशनशिप ही है। तुम्हारे पास दो पेरेंट्स हैं और वो सभी तुम्हारे रिलेटिव्स हैं। जॉनी स्माइल करता है और बोलता है कि जू जू वेल वो हक करने लगा होता है दोबारा पता नहीं क्या। फिर उसे कॉल आती है, उसकी मॉम की कॉल होती है। जॉनी बोलता है मॉम मैं अकेडमी में वापस आ गया हूँ और मैं तुम्हारे पास आने वाला हूँ। तभी साइलेंस होता है, वो कुछ नहीं बोल रही होती है। जॉनी बोलता मॉम कुछ हुआ है? उसकी मॉम बोलती है जॉनी, मतलब एक तरह सैड होती है। जॉनी बोलते मॉम क्या तुम ठीक हो, क्या डैड ने तुम्हें तंग किया है? उसकी मदर बोलती है जॉनी, और वो रोने लग पड़ती है। जॉनी बोलते मदर क्यों रो रहे हो तुम, क्या हुआ, ऐसे क्यों नहीं करता, मैं जुजू के साथ आता हूँ तुम्हें देखने के लिए, ठीक है तुम्हें चिंता नहीं करनी, हम जल्दी पहुंच जाएंगे। वो जुजू की तरफ देखता और बोलता है जुजू मेरे को तुम्हें दोबारा तंग करना पड़ेगा, तुमने कुछ ज्यादा काम किया इस टाइम। जुजू बोलते तुम क्या बोल रहे हो, मैं तुम्हारे साथ आऊंगी, चलो चलते हैं।
फिर हमें टियांडा स्टार का सीन दिखाई देता है। लांसाई बोलता है कि क्या हुआ, मतलब क्या बोला जवानियों ने। नानचांग बोलती है उसने बोला कि वो जुजू के साथ वापस आ रहा है, वो रो रही होती है। लांसा बोलते है कि हमें फेस करना ही पड़ेगा, जो करना ही है। लांजानी की आइडेंटिटी हम छुपा नहीं सकते, वो थोड़ी सी अनयूजुअल है। नानचांग बोलती है कि वो मेरा सन है। लांसा बोलता है हाँ वो हमारा सन है। फिर कुछ दिन बाद का सीन दिखाता है हमें, जॉनी आ जाता है बोलता है मैं मोम में घर आ गया हूँ। नानचांग बोलती है जॉनी वो एक दूसरे को हक करते हैं। नानचांग बोलती तुम फाइनली, नानचांग बोलती तुम फाइनली आ गए हो। जॉनी बोलते क्या हुआ मोम और डैड रो क्यों रहे हो तुम, मतलब मोम क्यों रो रही है। नानचांग बोलती है जॉनी कुछ चीजें हैं और ये टाइम है तुम्हें बताने के लिए। जॉनी बोलता है मोम तुम्हें कुछ भी बोलने की कोई जरूरत नहीं है, मैं हमेशा तुम्हारा सन रहूंगा, ये मैटर नहीं करता है कि क्या हुआ था पहले। नानचांग ऐसे रो रही होती है। लांसा बोलते मैं तुम्हें बोला ना हमारा सन बड़ा हो गया और उसे है मतलब समझ। नानचांग बोलती है मैं ये सोच रहा हूँ कि कौन सा चिंता में था और कौन नहीं सो पा रहा था। लांसा बोलता है अच्छा इस बच्चे को मत बताओ तुम इस चीज के बारे में। जॉनी बोलता है डैड और मॉम मैं हॉलीडेज में आया हूँ और अब हम घर में रहेंगे डिनर के लिए, हम कहीं पे भी नहीं जाएंगे। नानचांग बोलती कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं तुम्हारे लिए, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए डिलीशियस फूड को बाय करूंगी और बनाऊंगी। लांसा बोलता है कि अभी सारी चीजें नहीं पता तुम्हें, हम मैं बताता हूँ तुम्हें क्या हुआ था, कुछ तो तुम्हें पता होना पड़ेगा कि तुम आए कहाँ से हो। वो बोलता है उस टाइम तुम्हारी मदर और मैं एक शिप को ड्राइव कर रहे थे, हम एक्सट्रीमली नॉर्थ को एक्सप्लोर कर रहे थे डोलो स्टार में। वहां पे हमने एक गोल्ड और सिल्वर दो कलर का एग फाइंड किया जो कि कुछ ज्यादा अजीब सा लग रहा था और उसके अंदर एक बेबी था। फिर लांसानी ने धीरे धीरे करके सब कुछ बता दिया। नानचांग बोलती है कि डिस्कस करने के बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं तुम्हें अडॉप्ट करूंगी। लांसा बोलता है कि तुम्हारी मदर कुछ ज्यादा रोई थी उस टाइम, मतलब अभी भी रो ही रही थी कि तुम रिकॉग्नाइज नहीं करोगे हमें, पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वही था कि मतलब वो तुम्हारी सेफ्टी सेफ्टी के लिए चिंता में थी। जॉनी हैरान होता सोच रहा था क्या, क्या मैं एक एग से बोर्न हुआ हूँ। बाइजू सोच रही थी ये, ये ह्यूमन नहीं है, वेल, खुद भी नहीं है बाइजू। जॉनी बोलता है ये कुछ ज्यादा अनएक्सपेक्टेड है कि मैं एक्चुअल में इस तरह से पैदा हुआ हूँ, पर ऐसा लग रहा है कि हिस्ट्री कंफर्म हो गई है। नानचांग बोलती है हिस्ट्री कंफर्म हो गई कैसे? जॉनी बोलता है तुम्हें याद है डैड उस टाइम पे शर्क अकेडमी डिस्ट्रॉय हो गई थी, फाइनल बैटल में ड्रैगन एम्परर डूला और टांग वुलिन और उसकी लवर जो थी सिल्वर ड्रैगन प्रिंसेस गुइना, उन्होंने फाइट की थी और हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स जैसे हैं वो नॉर्थ में डिसअपियर हो गए थे उस टाइम पे। जॉनी बोलते टीचर नाना सिल्वर ड्रैगन प्रिंसेस गुइना है। नानचांग बोलते तुम्हारे कहने का क्या मतलब, तुम्हारे कहने का ये मतलब है कि जॉनी बोलते हाँ वो मेरी रियल मदर है। नानचांग बोलती तो तुम्हारा असली फादर कौन है? जॉनी बोलते तुम्हें याद है अंकल ली, वो ड्रैगन एम्परर डाला हुआ है पहले के टाइम का। नानचांग बोलती है सन इस टाइम पे तुम्हारी जो लाइफ है वो पक्का ही अप एंड डाउन से भरी हुई है ना। जॉनी बोलते कि हाँ मुझे मतलब रिसेंटली आदत। जॉनी बोलते कि डैड और मॉम तुम्हें चिंता नहीं करनी है, तुम्हारे बगैर मैं मर गया होता है एक्सट्रीम नॉर्थ में, अब से मैं तुम्हें और भी ज्यादा प्यार करूंगा। नानचांग उसे हग कर लेती है, बोलती है तुम बहुत ज्यादा प्यारे बच्चे हो, मदर तुम्हारे लिए अच्छा फूड मतलब कुक करती है। बाइजू बोलती है मैं भी हेल्प करती हूँ तुम्हारी। वो चल पड़ते हैं वहां से। जॉनी बोलता है डैड क्या तुम शर्क सिटी में आना चाहते हो मोम के साथ, अगर तुम वहां पे चलोगे तो हम साथ में रह सकते हैं। लांसा बोलता है कि डालो स्टार में वापस आना, मैं तुम्हारी मदर से बात करता हूँ। नानचांग बोलती डिस्कस करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं हाँ ही करती हूँ इसके लिए। जॉनी बोलता ठीक है मैं डीन से डिस्कस करती हूँ। फिर ऐसे ही डीन से डिस्कस करने के बाद लांजानी के पेरेंट्स सेटल हो गया आउटर कोर्ट में, वर्क ज्यादा आसान हो गया, मिलिट्री ने ट्रांसफॉर्म कर दिया उन्हें वोरगोड टेम्पल पे। फिर कुछ दिन की छुट्टी के बाद लांजानी बाइजू को लेके टियांडा स्टार में चला गया। पर वेकेशन ऐसे खत्म हो रही थी और ये टाइम था शर्क में वापस जाने का। सो गाइस एपिसोड नंबर 133 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।